राजी चौक, मेट्रोल स्टेशन का गेट नंबर 6 और गेट नंबर के ठीक सामने भीड लगी हुई है दिल्ली बीजेपी के अध्यप्ष आदेश गुपता समेत तमाम जो बरिष्ट नेता यहाँ पर मुझूद है एक इस्टॉल लगाया गया है और इस्टॉल में यहाँ देखिए जन्मत संग्रे हो रहा है तकरीबन 7 सवाल पूछे जा रहे हैं कि क्या जो धार्मिक संस्थान है उसके आसपास शराब की ठेके खोले जाने चाहिए क्या राम नोमी शिवरात्री गुरुपरब महावीर जेन्ती आदी पर ये ठेके खोलना सही है क्या ठीक है रिहाइशी इलाकों के अंदर गली मुहलों के अंदर शराब की दुकालने खोलना ठीक है ऐसे तकरीबन साथ सवाल दिल्ली बीजेपी लोगों से पूछ रही है और देखिए इस साथों सवाल के जवाब में नरेश कुमार नाम के एक शक्स हैं जो की सोनी पत से यहाँ पर आये हैं किसी काम से आये हुए थे और दिल्ली के लोग भी इसमें शामिल है और बकाइदा सब का आंसर यहाँ पर नो में है और तकरीबन कई जगहों पर कई लाग लोगों से इसी तरह का जन्मत संग्र और इसी पंफलेट के जरिए लगातार ये सवाल पूछा जा रहा है नई शराब नीती के तहट जो की दिल्ली में इस वक्त लागू है लेकिन दिक्तत इस बात की है कि अभी भी रुक नहीं रहा है लगातार लोग शराब के लिए उमर परे हैं इन सब के बीच ये मुहिम कितनी रंग लाएग या देखिए जिस तरह से दिल्ली में केजरिवाल साथ सराब की नहीं नीती लाए है हमने बहुत पहले रामायन में पढ़ा है कि राम चंदर कहे गए सिया से ऐसा कलिव गाएगा कोई 500 स्कूल के वादा करके हजारों सरकारी ठेके खोलेगा हजारों सराब के ठेके खोलेगा कोई मुख्यमंत्री जो स्कूलों का वादा करता ह और वो बदले में जंता को क्या दे रहा हजारों ठेके अभी जब इन्होंने पॉलिसी के अंदर एक सराप की बोतल के साथ एक फ्री दे रहे थे उस समय जो फैक्टरियां थी वहां मजदूर नदारत थे क्यों पंद्रे पंद्रे दिन से वो लाइनों में खड़े हो के ज़्यादा शराप पी कर अपने घर को अपने स्वास्त को तबा कर रहे थे क्या इसलिए तेजरिवाल सरकार को चुना था अचा करी कारोबारी भी कह रहे हैं कि पहले तो दिहारी मजदूर काम करते थे लेकिन अब वो पैसे लेकर कुछ पाउच भी मिल रहा है जिसके जरीए वो शराप पी रहे हैं दिल्ली में देश में पहली बार राजधानी के अंदर ऐसे पैकिंग में सराप मिली जिसमें गोल्ड रिंग और सॉफ डिंग मिलता था या जूस मिलता था ऐसे पैकिंग में वो सराप और रम बांट रहे हैं अधिर जी जन्मत संग्र ठीक है लोगों की राय शुमारी ठीक है ठीक केजरिवाल जैसा करते थे वैसा ही आप मत ले रहें रेफरेंडम बना रहे हैं लेकिन जब हाई कोट में ये मामला गया हुआ था तो हाई कोट ने तो पुलिस से कह दिया आप सुरक्षा दीजिये लोग और स्कूलों के पास सराब के ठेके खोलने की पर्मिशन नहीं है बावजूद उन्होंने सिर्फ पैसे के लालच में अंडर दा टेबिल जो सराब माफिया से जो इनका गट जोड हुआ है उससे जो प्रस्टाचार किया है उसके लालच में यहां पर दिल्ली को बरबाद करन प्रस्टाइब करने पर दिल्ली को कोई पार्टी बरबात करने पर तुली हो और हम बचाने के लिए आ रहे हैं हम लोगों को बता रहे हैं तो इससे बड़ा मुद्दा क्या हो सकता कई जगे तो आप प्रतिकात्मक तोर पर सील भी करने पहुंचे किस हद तक चले जाएंगे शराबनीती के खलाब देखिए आज लगबग 10 लाख लोग दिल्ली के अंदर 10 लाख लोग अपनी जनमत आज हमारे जनमत संग्रे में देंगे और दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की उल्टी गिंती शुरू हो गई है जस तरह से जनमत संग्रे में आज आप देखेंगे ज़्यादातर लोग 99 परसेंट लोग सब लोग ये कह रहे हैं कि ये दिल्ली की सराब नीती खराब नीती है बरबाद करने वाली नीती है ठीक है शराब मिती पर जन्मत संग्रह हो रहा है लेकिन दिल्ली MCD का जो चुनाओ है उस पर चुनाओ की तायुकों का एलान बहुत जल्द होने वाला है राम किंकर सिंग कनाट प्लेस आज तक